Hi guys, welcome back to web development series. ये हमारा Table Tag से रिलेटेड सेकंड वीडियो है। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कॉल स्पैन और रो एट्रीब्यूट्स के बारे में। क्या करेंगे कॉल स्पैन और रो स्पैन एट्रीब्यूट? आपको इर्रेगुलर टेबल्स बनाने में हेल्प करेंगे। इर्रेगुलर टेबल क्या होती है? इर्रेगुलर टेबल कुछ ऐसी टेबल होती है जिसमें किसी एक पर्टिकुलर रो के मल्टीपल कॉलम्स आपको मर्ज करने हो या मल्टीपल रोज वर्टिकली आपको मर्ज करनी हो। जैसा कि आप इस डायग्राम में देख पा रहे होंगे, जो आपको पहला डायग्राम दिख रहा है उसमें कॉलम्स को हॉरिजॉन्टली मर्ज करा गया है। फ्रेंड्स, ये कॉल स्पैन की मदद से होगा। यानी इसमें क्या हो रहा है, इसमें टीआर के अंदर एक ही टीडी है, लेकिन वो टीडी इतना एक्सपैंड हो रहा है कि वो दो कॉलम्स को कवर अप कर रहा है। आप देख पा रहे हैं नीचे के जो दो कॉलम है उसे ऊपर वाला एक कॉलम कवर अप कर रहा है। ये हुआ है with the help of col span. और ये जो आप देख रहे हैं ये हुआ है with the help of row span. Row span क्या करता है, रोज को मर्ज कर देता है और एक सिंगल रो बना देता है। कॉल स्पैन कॉलम को मर्ज कर देता है और एक सिंगल कॉलम बना देता है। और ये टीडी और टीएच के एट्रीब्यूट होते हैं, ये टीआर के एट्रीब्यूट नहीं होते हैं। तो आपको टीडी पे लगाना हो तो आप कॉल स्पैन रो स्पैन लगा सकते हैं, टीएच पे आप कॉल स्पैन रो स्पैन लगा सकते हैं। अब सीधे चलते हैं इसके पहले प्रैक्टिकल एग्जाम्पल पे। तो फ्रेंड्स, ये हमारा एग्जाम्पल है, आप चेक करिए। इसमें मैंने टेबल बनाई हुई है, टेबल पे एक बॉर्डर सेट करा हुआ है, टेबल को सेंटर अलाइन करा हुआ है, और मैंने पहले वाले टीआर के अंदर दो कॉलम रखे हैं। तो अगर मैं ड्रॉ करके आपको समझाऊं तो जो पहला वाला हमारे पास डेटा आएगा रो का, वो कुछ ऐसा आएगा। ये फर्स्ट रो होगी जिसमें आपको बाकायदा दो कॉलम दिखेंगे, एक में लिखा हुआ मिलेगा सेल वन, एक में लिखा हुआ मिलेगा सेल टू। अब ये जो दूसरी रो है फ्रेंड्स, इसमें मैंने टीडी में बोल दिया है col span equal to two. क्या हो रहा है इससे, col span equal to two से ये जो एक सिंगल कॉलम है ना, जो यहां बंद हो जाना चाहिए था, वो अब यहां बंद ना होकर एक्सपैंड कहां तक कर रहा है, वो एक्सपैंड पूरी पूरी रो जितना कर रहा है। यानी ये जो कॉलम थ्री अपन को दिख रहा है, ये कॉलम थ्री दो कॉलम्स को मिलाकर एक सिंगल कॉलम बन रहा है। रन करूं मैं तो आप आउटपुट समझिए, जैसे ही कोड एग्जीक्यूट होगा this is the output we are going to get. सही है, आप नोटिस करिए ये जो दोनों हैं, ये दोनों मर्ज होकर, ये दोनों एक इंडिविजुअल रो के दो कॉलम है और ये सेकंड रो के दो कॉलम्स को मर्ज होकर एक आपने बना। ठीक है, इसी तरह से गेस करिए, अगर मैंने रो का एग्जाम्पल ले लिया तो क्या होगा, रो स्पैन करूंगा तो क्या होगा। रो स्पैन के अंदर हमारे पास टीआर है, राइट, टीआर के अंदर टीडी मैंने डाला हुआ है और इस बार टीडी पे मैंने करा हुआ है row span equal to two. अब अगर मैं इस पेज को रन करूंगा तो आउटपुट कैसा दिखेगा, ये हमारा आउटपुट है। क्लियर। अब आप इसमें नोटिस करिए, ये हमारी फर्स्ट रो है, ये हमारी सेकंड रो है, और रो स्पैन के कारण वर्टिकली ये दोनों मर्ज होकर एक सिंगल रो के अंदर कन्वर्ट हो गई। तो रो स्पैन वर्टिकल मर्जिंग करता है, कॉल स्पैन हॉरिजॉन्टल मर्जिंग करता है। ठीक है, अब मैं आपको आउटपुट दिखाऊंगा, आप वीडियो को पॉज कीजिएगा एंड ट्राई फिगरिंग आउट कि क्या लगा हुआ है और कैसे इसके अंदर हम कोड डिजाइन करेंगे। तो मैं पेज आपको दिखाता हूं, आप चेक करिए और उसके बाद वीडियो कंटिन्यू करके अपने सॉल्यूशन को मेरे सॉल्यूशन के साथ मैच कीजिए। फ्रेंड्स, ये रहा हमारा पहला छोटा सा चैलेंज। ये आउटपुट आपको जनरेट करना है, राइट? इस तरीके से आउटपुट चाहिए मुझे, एक टेबल दिखनी चाहिए, टेबल के अंदर कॉलम दिखना चाहिए, कॉलम में डेटा और डेटा से रिलेटेड कंटेंट दिखना चाहिए। कैसा कंटेंट दिखना चाहिए तो आप चेक करिए, मुझे ये आउटपुट चाहिए। अब इसमें क्या लगा हुआ है ये आप फिगर आउट करिए, क्या रो स्पैन लगा है या कॉल स्पैन लगा है, टीडी पे लगा है कि टीएच पे लगा है। दो मिनट पॉज कीजिए, सोचिए, अप्लाई कीजिए और फिर वीडियो को कंटिन्यू करें। ओके, तो फ्रेंड्स आप समझ पा रहे होंगे, इसमें हमारी फर्स्ट रो के अंदर हमने लगा रखा है सेकंड वाले टीएच के अंदर एक कॉल स्पैन। तो इसका मतलब हमने एक टीआर बनाया है। ओके, टीआर के अंदर एक टीएच है जिसके अंदर हमने लिखा है नेम, टीएच को करा है क्लोज। जो दूसरा टीएच हमने दिया है उसमें हमने कॉल स्पैन सेट करा हुआ है इज इक्वल टू टू और उसमें वैल्यू दी हुई है अपन लोगों ने कॉन्टैक्ट नंबर। यही कारण है कि ये जो फर्स्ट रो का सेकंड कॉलम है ये आपको इतना एक्सपैंड होता हुआ नजर आ रहा है। अगर हम एक्चुअल कोड की बात करें तो ये रहा हमारा इस एग्जाम्पल का actual solution. As you can see, हमारी पहली टीआर के अंदर एक टीएच है, टीएच के अंदर दूसरा टीएच है, दूसरा टीएच, और इसके साथ वैल्यू दी हुई है मैंने कॉल स्पैन इक्वल टू टू। तो हमारी पहली रो के अंदर आने को तो है तीन कॉलम, लेकिन एक्चुअल में सेकंड कॉलम ने दो कॉलम्स को कर दिया है मर्ज। ठीक, बाकी फिर हमारा जो नेक्स्ट टीआर है वो बिल्कुल सिंपल है, जिसके अंदर हमने प्रोवाइड करे हुए हैं तीन अलग-अलग टीडी टैग्स। ओके, अब आते हैं अगले एग्जाम्पल पे। सेम वीडियो पॉज कीजिए, सॉल्यूशन सोचिए और फिर वीडियो को कंटिन्यू करिए। ये आउटपुट में क्या हो रहा है? ये आउटपुट के अंदर हमारे पास दो टीआर है। ओके, जो पहला वाला टीआर है उसके अंदर एक टीएच और एक टीडी है। जो दूसरा वाला टीआर है उसके साथ हमने प्रोवाइड करा हुआ है एक टीएच और उसके टीएच में क्या दिया हुआ है? कॉल स्पैन के रो स्पैन? रो स्पैन। क्यों? क्योंकि आप स्पैनिंग देखिए हॉरिजॉन्टल ना होकर वर्टिकल है, ये वर्टिकली एक्सपैंड हो रहा है। क्योंकि वर्टिकली एक्सपैंड हो रहा है इसमें लगा रखा है अपन लोगों ने रो स्पैन। अच्छा, तो रोज कितनी है टोटल? रोज टोटल तीन है, है ना, जिसमें पहली रो टीआर है, पहले टीआर के अंदर एक टीएच है और टीएच के अंदर नेम है और टीएच को हमने क्लोज कर दिया है। फिर इसी रो में एक और टीएच है, इसके अंदर, सॉरी एक और टीडी है, नॉट टीएच, इसके अंदर हमने सचिन लिखा हुआ है, टीडी को क्लोज कर दिया है। ये हमारी एक रो बंद हुई। ये कोड हमें ये आउटपुट दे देगा, ये वाला आउटपुट, है ना। फिर हमारे पास एक टीआर है, इस टीआर के अंदर हमने क्या करा हुआ है, इस टीआर के अंदर हमने एक टीएच लगाया हुआ है और इस पहले ही टीएच में हमने row span, not col span, पहले ही टीएच में हमने रो स्पैन की वैल्यू सेट कर दी है एज टू।
इससे क्या हो रहा है, ये वर्टिकली पूरा एक्सपैंड हो जा रहा है। उसके बाद इसको बंद कर दिया, इसके अंदर लिख दिया contact number forward slash T H, और फिर यहाँ पर प्रोवाइड कर दिया एक टीडी जिसमें ये वाला नंबर है। उसके बाद इसको बंद करा, रो को बंद करा, और फिर एक तीसरी रो है जिसके अंदर सिर्फ एक टीडी है जिसमें ये वाला नंबर हमने दिया है। To have a more better understanding चलते हैं अपन एक्चुअल कोड पे। ये हमारा एक्चुअल कोड है, चेक करिए। इसके अंदर हमने एक टीडी लगा रखा, टीआर लगा रखा है, टीएच में नेम, टीडी में सचिन, ओके। देन उसके बाद एक टीआर है, टीएच में row span equal to two, है ना। अगर इसको मैं पैरेलली रन करूं तो आप समझ पा रहे होंगे, row span equal to two के कारण ये वर्टिकली हमारा एक्सपैंड हो रहा है। और उसके बाद फिर कॉन्टैक्ट नंबर, तो ये रहा हमारा कॉन्टैक्ट नंबर का आउटपुट, ये क्लियर। अब क्योंकि ये रो स्पैन है तो इसने वर्टिकली तो अपने आप को, अपने एरिया को पूरा कवर अप करा हुआ है, ठीक, इसलिए फिर हमने एक टीडी दिया जो नेक्स्ट वैल्यू है, और फिर एक टीआर दिया जो थर्ड रो की एकमात्र वैल्यू है जिसमें है ये पर्टिकुलर फोन नंबर। इस तरीके से आप बना सकते हैं रो स्पैन और कॉल स्पैन से इरेगुलर टेबल। अब फ्रेंड्स आपके लिए एक छोटा सा असाइनमेंट दे रहा हूं, ट्राई करिएगा, इसको आप सॉल्व कर पाए। And what I want is this output. हम्म, सोचिएगा इसमें क्या लगा हुआ है, रो स्पैन लगा है कि कॉल स्पैन लगा है और कैसे डिजाइंड है। करिए अपना अपना सॉल्यूशन कमेंट सेक्शन में दीजिए, will check it and post the answers. Thank you so much for all the love and support. मिलते हैं ऐसे ही अगले वीडियो में।